नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर हमारे YouTube channel M T Gyan Ganga में। दोस्तों, आज हम आपको इस पार्ट नंबर एक में ऐसे पांच पक्षियों के बारे में बताएंगे जिनके बारे में आपने न तो आज तक सुना है और न ही देखा है, जिनमें से कुछ की मूछें हैं तो कुछ बेहद ही खूबसूरत और कुछ इतने सुंदर हैं कि उन्हें देख आपको उन्हें पालने का मन करेगा। नंबर एक है सूटी ग्राउस पक्षी। इसे पहली बार देखने पर आपको लगेगा कि इसमें क्या खास बात है, लेकिन जरा रुकिए और देखिए इस पक्षी का कमाल। इस पक्षी जैसी गर्दन शायद या आपने किसी और पक्षी में देखी होगी। जब भी आदमी और औरत को पक्षी को लुभाना होता है तब वे अपनी गर्दन और पंख को बड़ा कर लेते हैं। गर्दन वाले हिस्से को हिलाकर वो आवाज़ निकालते हैं, जिससे औरतें उनकी ओर आकर्षित हो जाती है। लेकिन इसके लिए उन्हें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, जिसे आप देख सकते हैं। ये पक्षी उत्तरी अमेरिका के जंगलों में पाए जाते हैं और पैसिफिक महासागर की सीमा पर इनकी बहुत ज़्यादा जनसंख्या होती है। इनके वज़न की बात अगर की जाए तो ये तकरीबन 750 से 1300 ग्राम तक बढ़ सकता है और लंबाई लगभग 1620 सेंटीमीटर है। दोस्तों, इस पक्षी की मेहनत और अनोखेपन के लिए एक लाइक बनता है। नंबर दो है टैमिंग्स ट्रागोपन। अभी आप जो पक्षी की प्रजाति देख रहे हैं वो असल में बेहद ही रेयर है और इस पक्षी को आज तक बेहद कम लोगों ने ही देखा है, जिसे टैमिंग्स ट्रैगोपन के नाम से जाना जाता है। ये जितने रेयर हैं उतने ही दिखने में सुंदर भी होते हैं। इस पक्षी में हमें बेहद से अलग अलग तरह के रंग देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि इनका पूरा शरीर रेड और ऑरेंज रंग का होता है, जिस पर सफ़ेद डॉट्स होते हैं, जिसकी मदद से वे और भी शानदार नजर आते हैं। इतना ही नहीं, इनके मुंह का कुछ हिस्सा नीले रंग का होता है, जहां इनकी स्किन लूज होती है। जब भी इन्हें फीमेल्स को आकर्षित करना होता है तब वो उस स्किन को लंबा कर देते हैं, जिसकी वजह से वे और भी ज्यादा खूबसूरत दिखते हैं। ये पक्षी उत्तर पूर्वी भारत की माउंटेन में सेंट्रल चाइना और म्यांमार के हरे भरे जंगलों में पाए जाते हैं। ये तकरीबन चौंसठ सेंटीमीटर तक बढ़ सकते हैं और ये पक्षी पेड़ पौधे और फल खाकर ही अपना गुजारा करते हैं और ये पूरी तरह से शाकाहारी होते हैं। नंबर तीन है किंग वल्चर पक्षी। इस पक्षी का पूरा शरीर ब्लैक एंड व्हाइट होता है, लेकिन सिर्फ उसके मुंह के कुछ हिस्सों को छोड़कर, क्योंकि वहीं पर उसके खूबसूरत होने की वजह होती है। इसके मुंह पर हमें रेनबो के वो सारे रंग देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि पर्पल, ब्लू, ग्रीन व ऑरेंज। ये दक्षिण अफ्रीका में पाया जाने वाला पक्षी है, जिसका वजन तकरीबन चार किलोग्राम ऑरेंज की साइज लगभग दो मीटर तक बढ़ सकती है। इतना ही नहीं, इस पक्षी का जीवन काल करीब तीस सालों तक का होता है, जो कि बाकी आम पक्षियों के मुकाबले काफी ज्यादा है। ये भले ही वल्चर फैमिली से बिलोंग करते हो, लेकिन ये बिल्कुल भी अग्रेसिव नहीं होते। लेकिन जंगलों के कम होने की वजह से इन खूबसूरत पक्षियों की संख्या घटती जा रही है। तो दोस्तों, क्या आप इस खूबसूरत और प्यारे पक्षी से मिलना चाहते हैं? तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं।
नंबर चार है एनसी टर्न। ये बीआर अपने खास दिखने की वजह से किसी भी इंसान को अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं, क्योंकि ये होते ही बाकियों से इतने खास हैं। इनके मुंह की तरफ हम ध्यान से देखें तो ऐसा लगता है मानो इस पक्षी की मूंछ निकल आई हो। लेकिन क्या करें, यही तो इस पक्षी की खासियत है। इनका पूरा शरीर डार्क ग्रे रंग का होता है, सिवाय इनके पैर और इनकी चोंच को छोड़कर, जो कि लाल या नारंगी रंग की होती है, और इनकी चोंच के बाजू में सफ़ेद रंग के मूंछों की तरह के पंख होते हैं, जिसकी वजह से ये पक्षी बाकियों से अनोखे दिखते हैं। नंबर पाँच है नॉर्दर्न कार्डिनल। मिलिए इस पक्षी से जिसकी मधुर आवाज़ के तो सभी लोग दीवाने हैं, जिसे नॉर्दर्न कार्डिनल के नाम से जाना जाता है। ये पक्षी असल में काफ़ी छोटे और खूबसूरत होते हैं, जो कि पूरी तरह लाल रंग की हमें देखने को मिल सकते हैं। ये पक्षी बिल्कुल रेड वाले एंग्री बर्ड की तरह दिखते हैं। इस पक्षी की प्रजाति में हम देख सकते हैं कि मेल और फीमेल दोनों ही सेम तरह की आवाज़ें निकाल सकते हैं, लेकिन उनमें भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं। जैसे कि कोई शिकारी दिख जाए या फिर खाना मिल जाए तो उस हिसाब से पक्षी अपनी आवाज़ को बदलते हैं, जो कि सुनने में और भी प्यारा लगता है। ये पक्षी कैलिफोर्निया, हवाई और बरमूडा में ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। अगर हमारी सुबह भी इस पक्षी की आवाज़ सुनकर हो तो सच में यार पूरा दिन इनकी आवाज़ जैसा ही सुकूनदायक ही बीतेगा। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो का पार्ट दूसरा चाहिए तो हमें नीचे कमेंट में पार्ट दो लिखकर ज़रूर बताएं। ऐसी ही और रहस्यमयी बातें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।